नमस्कार, प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम Health Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अपने इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं विशेषज्ञों से किसी खास टॉपिक पे और जानते हैं उनकी राय कि किस तरह से हम किसी बीमारी से लड़ सकते हैं, उनसे बचाव कर सकते हैं। और आज इसी कड़ी में हमारे साथ डॉक्टर SK Bishnoi जी जुड़ेंगे, जो कि हमें बताएंगे नेत्र से संबंधित बीमारियों के बारे में, कैसे उनसे बचाव किया जाए और किन-किन चीज़ों को ध्यान में रख के हम अपने नेत्रों को स्वस्थ रख सकते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास प्रोग्राम में। हम चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को बताएं कि आपका नेत्र रोग संबंधित इस फील्ड में कितना एक्सपीरियंस रहा है और किस तरह से आपने अलग-अलग नेत्रों की बीमारियों को ठीक किया है।
मैं लगभग नेत्र विभाग में 35-40 साल से जुड़ा हुआ हूँ और विभिन्न नेत्र की बीमारियों का मैंने इलाज किया है, जिसमें मुख्यतः मोतियाबिंद के ऑपरेशन में मेरा विशेष योगदान रहा है। जो राष्ट्रीय दृष्टिहीनता नियंत्रण कार्यक्रम है, उसमें जो मोतियाबिंद का ऑपरेशन होता है, लेंस लगता है, उसमें नेत्र शिविरों को लगाकर और संस्थागत जो ऑपरेशन होते हैं उनको करके हमने कार्य किया है।
जिस तरह से नेत्र में कई बीमारियां देखने को मिलती हैं, कभी-कभी लोगों को पानी आने लगता है आंखों से, कुछ लोगों में सूखापन महसूस होता है आंखों में, कई तरह की बीमारियां होती हैं। तो बीमारियों के ब-, बारे में जानना चाहेंगे कि कौन-कौन सी बीमारियां देखने को मिलती हैं, लोग कैसे पहचाने कि उनकी आंखों में कुछ दिक्कत हो रही है, ये सामान्य नहीं है।
अगर किसी की आंख में कम दिखाई देता है या उसके आँखों में ज़्यादा इस्तेमाल करने से पानी आ रहा है आँखों में, या आँखों में दर्द, सर में दर्द हो रहा है, या आँखों में लाली आ जाती है, तो ये किसी भी रोग की शुरुआत हो सकती है। कम दिखाई देने में जो बच्चे हैं उनमें चश्मे का नंबर जो है वो मुख्य कारण होता है। तो अगर किसी बच्चे को कम दिखाई दे रहा है, वो कहता है कि मुझे क्लास में पीछे की सीट पर बैठने में कि जब मैडम मुझे पीछे बैठा देते हैं तो मुझे दिखाई नहीं देता है, तो ऐसे बच्चों का चश्मे के नंबर की जांच अवश्य करानी चाहिए। यहीं पर जो थोड़ा ज़्यादा उम्र जब हो जाती है, 40-50 साल की उम्र पे आके पास की निगाह कमज़ोर हो जाती है, वो आँखों की मांसपेशियों में कमी के कारण होती है, उसके लिए चश्मा लगाना पड़ता है। और यहीं करीब 60-70 साल की उम्र पर आकर अगर रोशनी कम होती है तो उसका मुख्य कारण मोतियाबिंद या कैटरेक्ट होता है।
जी, तो आंखों में कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और आजकल हम देख रहे हैं कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया, जिसकी वजह से आंखें लाल हो जाती हैं। तो क्या इस पॉल्यूशन की वजह से आंखों में कोई रोग उत्पन्न हो सकता है?
जी हाँ, पॉल्यूशन की वजह से जो सड़क पे धूल है, पराग के कण हैं, भूसे के कण हैं, धुआं है, उनसे किसी से भी एलर्जी हो सकती है और जिसके कारण आँखों में खुजली आना, पानी आना और लाली होने की शिकायत अक्सर देखने को मिलती है।
इसके लिए जो मुख्य बचाव है वो ये है कि हमें जब भी सड़क पे निकलें या धूप में निकलें तो एक बचाव के लिए चश्मा अवश्य लगाना चाहिए, जिससे आँखों में धूल हवा न लगे।
जी।
और जब भी बाहर निकलें गंदे हाथों को कभी आँख में नहीं लगाना चाहिए। अगर आंसू आ रहे हैं या पानी आ रहा है तो पहले साबुन से हाथ धो के और उसके बाद साफ़ रुमाल से ही आँखों को पोंछना चाहिए। और रात में सोने से पहले एक बार आँख को धो के अवश्य सोना चाहिए, जिससे कि जो भी आँख में दिन भर धूल मिट्टी या गंदगी आँख के अंदर पड़ी है वो रात भर आँख के अंदर न रहे, क्योंकि रात भर आँख में रहेगी तो वो एलर्जी पैदा करेगी, जिससे आँखों में जलन और कीचड़ आना और लाल होने की संभावना रहती है। तो इन्हीं सब चीज़ों का अगर ध्यान रखेंगे तो पॉल्यूशन से हमारी आँखें बचेंगी।
जी। जी, जब लोगों की आँखें कमज़ोर होने लगती है तो सिर में दर्द एक वजह बन जाती है, तो कैसे मालूम करें कि सिर में जो दर्द है उस वो आँखों की वजह से ही है? क्योंकि कभी-कभी लोगों को आँखों में या फिर देखने में ज़्यादा दिक्कत तो नहीं होती, लेकिन सिर में दर्द बना रहता है।
अगर सिर में दर्द आँखों का काम करने के बाद ज़्यादा हो रहा है या शाम को जब आँखें थक जाती हैं तब अगर सर में दर्द हो रहा है तो वो आँखों की वजह से ही हो सकता है। इसके लिए हमें चाहिए कि हम नेत्र विशेषज्ञ को जाकर दिखाएं, जो कि आँखों की जांच करके देखते हैं कि आँखों में कोई निगाह की कमज़ोरी तो नहीं है, चश्मा तो नहीं लग रहा है। अगर चश्मा का नंबर है तो फिर चश्मे का नंबर देने से और चश्मा लगाने से सर का दर्द ठीक हो जाता है।
जी, आजकल छोटे-छोटे बच्चे भी मोबाइल को ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं और इसकी वजह से उनकी आँखें भी बहुत जल्दी ख़राब हो रही हैं, तो क्या ये ठीक हो सकती है समय रहते?
जी हाँ, अगर जैसा कि हमने देख रहे हैं कि ये लॉकडाउन के कारण वर्क फ्रॉम होम या जो क्लासेस हैं वो ऑनलाइन चल रही हैं, जिसकी वजह से सभी बच्चे मोबाइल या लैपटॉप का प्रयोग कर रहे हैं। तो ऐसे में अगर जो पेरेंट्स हैं वो ये देखते हैं कि बच्चा जो है वो मोबाइल को बहुत पास जाके इस्तेमाल कर रहा है या उसको थोड़ी देर इस्तेमाल करने के बाद आँखों में पानी आ रहा है या जलन हो रही है, आँखें लाल हो रही हैं, या वो खुद ही शिकायत कर रहा है कि मेरी आँखों में दर्द या सर में दर्द हो रहा है, तो उसको चाहिए कि नेत्र विशेषज्ञ के पास जाकर उसकी आँखों की जांच कराएं। उसमें ये देखना पड़ता है कि आँखों में चश्मे का नंबर तो नहीं है। मुख्य कारण जो बच्चों में होता है इस सब तकलीफ़ का, वो चश्मे का नंबर होता है और वो जांच करने के बाद ही पता लग पाता है।
जी। जी।
दूसरा कारण जो मांसपेशियों में कमज़ोरी की वजह से भी हो सकता है और उसके लिए जांच करके अगर मांसपेशियों में कमज़ोरी पता लगती है तो कुछ कसरत होती हैं जो नेत्र सर्जन के द्वारा समझ के की जा सकती हैं और उससे भी आराम मिलता है।
और भी ऐसी कई बीमारियां हैं जिस तरह से हम देख सकते हैं कि नाइट ब्लाइंडनेस होती है, तो इसके बारे में कैसे पता चले और कैसे इसका इलाज किया जा सकता है?
नाइट ब्लाइंडनेस या रतौंधी की बीमारी जो होती है ये बच्चों में विटामिन ए की कमी के कारण देखने को मिलती है।
और विटामिन ए की कमी खान पान में ध्यान न देने के कारण होती है। इसीलिए हमें चाहिए कि बच्चों को ऐसी चीज़ें खाने को दें जिनमें विटामिन ए प्रचुर मात्रा में है, जैसे कि दूध है, हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, पीले फल हैं जैसे पपीता है, पका पपीता है, आम है और काशी फल है, और जितने भी ये साग आते हैं जाड़ों में, ये सभी साग जो हैं इनमें विटामिन ए है। और गाजर जाड़ों में खूब आती है, तो ये विटामिन ए जिन चीज़ों में ज़्यादा है अगर इनको देंगे तो हम रतौंधी से बचते हैं।
जी।
और जब भी बच्चों को अस्पताल में ले जाएं तो वहाँ पर विटामिन ए की खुराक भी बच्चों को पिलाई जाती है ये राष्ट्रीय कार्यक्रम के तहत। तो बच्चों को, छोटे बच्चों को विटामिन ए जो सिरप होता है वो भी पिलवाना चाहिए।
ऐसा भी कहा जाता है कि अगर किसी की बच्चों की कम उम्र में आँख कमज़ोर होती है, अगर वो बराबर चश्मा लगाएं, 24 घंटे में जितनी देर भी वो जाग रहे काम कर रहे हैं, अगर वो उतनी देर चश्मा लगाए तो उनका चश्मा उतर जाता है, आंखें ठीक हो जाती हैं। तो क्या ऐसा मुमकिन है?
चश्मा जब भी बच्चों को दिया जाता है या 40 साल की उम्र के कम में उम्र के लोगों को जब भी चश्मा प्रिस्क्राइब किया जाता है तो वो हर समय ही लगाने के लिए होता है और हर समय लगाने से ही आँखों को आराम मिलता है।
जी।
अब बच्चों में मुख्यतः दो तरह के चश्मे होते हैं, एक दूरदृष्टि और निकट दृष्टि वाले।
जी।
तो इसमें एक प्रकार का जो दोष है उसमें तो बढ़ती उम्र में थोड़ा नंबर कम होने की संभावना रहती है, लेकिन जो मायोपिक्स होती हैं, जो माइनस का नंबर का चश्मा लगा रहे होते हैं, उनमें ऐसा देखा गया है कि उम्र के साथ चश्मे का नंबर बढ़ जाता है।
जी।
तो ऐसे लोगों को भी चश्मा हर समय ही लगाना चाहिए और चश्मा हर समय लगाने के बाद ही उनको आराम मिलेगा।
जी। निकट दृष्टि दोष ये कहा जाता है कि जब उम्र बढ़ती है उन्हीं को होता है, कम उम्र में नहीं होता है।
देखिए, 40 साल की उम्र के पास आकर आंखों की जो मांसपेशियां होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं और उतना जोर नहीं दे पाती हैं जितना कि पास का पढ़ने के लिए ज़रूरी है।
जी। जी।
तो 40 साल की उम्र के बाद लोगों को ये देखा गया है कि सुई में धागा डालने में दिक्कत हो रही है या महीन पढ़ने में दिक्कत हो रही है, मोबाइल पे लेटर्स नहीं दिखाई दे रहे हैं, या जो लोग का पेशा सिलाई बुनाई का है उनको पास का काम करने में दिक्कत आ रही है, तो उसमें चश्मा लगाना पड़ता है पास का, जो कि उस समय आवश्यक है लगाना, उसके बगैर उनको पास का दिखता नहीं है।
जी।
और वो चश्मा अगर दूर का नंबर भी है तो वो दूर पास दोनों नंबर एक साथ वाला भी बनाया जा सकता है, जिसे बाईफोकल चश्मा कहते हैं।
जी।
या जिसे पढ़ने का काम कम है या अकेले बैठ के ही नज़दीक काम करना है तो वो खाली पास पास का चश्मा बना के ही उसको इस्तेमाल करें।
और ये जो पास का दोष होता है दृष्टि का, जिसे प्रेसबायोपिया भी कहते हैं, ये उम्र के साथ धीरे धीरे बढ़ता रहता है क्योंकि आंखों की मांसपेशियां उम्र के साथ और कमज़ोर होती रहती हैं।
जी।
तो ये नंबर धीरे धीरे बढ़ता रहता है, लेकिन ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक उम्र के कारण ये होता है, तो इसके लिए कोई घबराने की बात नहीं है।
जी, मोबाइल चलाने से सबसे ज़्यादा आंखों में किन दिक्कतों की शिकायतें आती हैं?
मोबाइल जो बच्चे उसको लेट के इस्तेमाल कर रहे हैं या टेढ़ा लेट के इस्तेमाल कर रहे हैं या बिल्कुल अंधेरे कमरे में इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि उनका पोस्चर ठीक नहीं है, वो ठीक पोजीशन में बैठ के उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, उन लोगों को ज़्यादा दिक्कत आती है। या बहुत करीब बैठ के देख रहे हैं मोबाइल को, तो ऐसे लोगों को अनावश्यक रूप में दिक्कत आ रही है, जबकि उनकी आंख बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो उनका पोस्चर ठीक नहीं है, वो लेट के उसको देख रहे हैं या करवट से लेट के देख रहे हैं, तो आंखों पे अनावश्यक तनाव पड़ रहा है, उनको ज़्यादा आंखों को स्ट्रेन देना पड़ रहा है।
जी।
उस कारण भी मोबाइल से बच्चों की आंखों में दर्द और सर में दर्द हो रहा है। लेकिन अगर सीधे बैठ के मोबाइल का इस्तेमाल किया जाए और उसके स्क्रीन की ब्राइटनेस थोड़ी कम रखी जाए और अच्छी लाइट में उसका इस्तेमाल किया जाए, बिल्कुल अंधेरे कमरे में ना इस्तेमाल करें और सीधा बैठ के सामने रख के इस्तेमाल करें, तो आंखों पे तनाव भी कम पड़ता है और दिक्कत भी नहीं होती है।
जी। जी, मोतियाबिंद की अगर बात करी जाए तो ये किस उम्र के लोगों को होता है?
सफ़ेद मोतियाबिंद, जिसे हम लोग कैटरेक्ट भी कहते हैं, ये एक बढ़ती उम्र का लक्षण है जो कि करीब साठ साल की उम्र के करीब शुरू होना चाहिए।
जी।
कुछ लोगों को जल्दी भी हो जाता है, कुछ जन्मजात भी होते हैं मोतियाबिंद, लेकिन मुख्यतः और अधिकतम ये साठ साल की उम्र पे शुरू होता है और इसका मुख्य लक्षण होता है कम दिखाई देना। तो धीरे धीरे जो आँख की रोशनी है वो कम होती रहती है, एकदम से कम नहीं होती है।
जी।
ये एक बहुत ही ग्रेजुअल प्रोसेस है, उम्र के साथ धीरे धीरे निगाह कम होती रहती है और शुरू में जो है वो आदमी को दूर में कम दिखाई देता है और पास का जो है वो अपने आप उसको अच्छा दिखने लगता है। और जब शुरुआती दौर होता है मोतियाबिंद का तो चश्मे से निगाह बढ़ जाती है पूरी और चश्मा लगाने से साफ दिखाई देता है। लेकिन जैसे जैसे मोतियाबिंद धीरे धीरे बढ़ता रहता है तो ये चश्मे का नंबर भी धीरे धीरे बढ़ता रहता है। एक स्टेज ये आती है कि जब आदमी को पास का तो बिना चश्मे के दिखाई देने लगता है, लेकिन दूर का बिल्कुल नहीं दिखाई देता है चश्मे से भी।
जी।
और जब और बढ़ जाता है तब फिर चश्मे से भी निगाह नहीं बढ़ती है और फिर उसका उपचार जो है वो ऑपरेशन ही होता है।
जी, तो क्या मोतियाबिंद किसी इन्फेक्शन की वजह से होता है?
नहीं, मोतियाबिंद किसी इन्फेक्शन कारण नहीं होता, ये उम्र का असर है।
जी।
जो आँख का हमारा संरचना है उसमें एक पारदर्शी लेंस होता है आँख के अंदर, क्रिस्टलाइन लेंस, वो उम्र के साथ सफ़ेद होता रहता है, उसकी पारदर्शिता कम होती रहती है, तो उसके कारण जो है वो धुंधला दिखाई देता है।
अगर इसके उपचार की बात करी जाए तो क्या ये बिना ऑपरेशन भी ठीक हो सकता है? अगर इसके ऑपरेशन करना पड़े तो वो किस मौसम में करवाना चाहिए?
देखिए, मोतियाबिंद का उपचार जो है वो सिर्फ ऑपरेशन के द्वारा ही होता है। बहुत सारे लोगों को ये गलतफहमी रहती है और लोग कई प्रकार की दवाइयाँ भी इस गलतफहमी में डालते रहते हैं कि उससे मोतियाबिंद कट जाएगा या रुक जाएगा या ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये कोई बीमारी तो है नहीं और ये उम्र का लक्षण है और उम्र के साथ बढ़ता ही रहता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि किसी प्रकार की भी दवाई आँख में मोतियाबिंद के लिए इस्तेमाल न करें और उससे किसी सी दवा से मोतियाबिंद रुकता नहीं है और इसका उपचार सिर्फ ऑपरेशन ही है और ऑपरेशन बहुत ही आसान होता है इसका और हर मौसम में किया जा सकता है। ये बिना टाँके वाले ऑपरेशन होते हैं जिसमें कोई तकलीफ़ भी नहीं होती है और कोई भर्ती रहने की भी ज़रूरत नहीं होती है। आदमी आता है, ऑपरेशन करा के घर चला जाता है, इसलिए इस पे अब मौसम का भी कोई असर नहीं पड़ता है। वो पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि कैंप लगते थे जो कि जाड़ों में ही लगते थे, तो उसमें लोगों को ये गलतफहमी रहती थी कि भाई मोतियाबिंद का ऑपरेशन तो सिर्फ जाड़ों में ही होता है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जो तकनीक है ऑपरेशन करने की वो बदल गई है, कोई टाँका नहीं लगता है, कोई भर्ती रहने की आवश्यकता नहीं रहती है, इसलिए ये हर मौसम में कभी भी किया जा सकता है।
जी, तो नेत्र में जो परेशानियां होती हैं उनसे बचाव के क्या तरीके होते हैं? कैसे हम अपनी आंखों को स्वस्थ रख सकते हैं?
बचाव के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है खान पान।
जी।
जो हमारा आहार है वो बहुत संतुलित होना चाहिए। हमें ऐसी चीज़ें ज़्यादा खाने चाहिए जो कि आँखों के लिए फ़ायदेमंद है और आँखों के लिए सबसे ज़्यादा विटामिन ए जो होता है वो लाभदायक होता है। और जैसा मैंने अभी बताया कि विटामिन ए के लिए हमें दूध, हरी पत्तेदार सब्जियां, पपीता, काशी फल, आम और इसी तरह की सब्जियां जो हरी पत्तेदार हैं, साग हैं, उन्हें खाना चाहिए। दूसरा बचाव है, यानी आँखों को हमें बचाना चाहिए। जैसे हम सड़क पे निकल रहे हैं तो एक धूप का चश्मा लगाएं, धूप ज़्यादा तेज़ धूप आँख में नहीं पड़नी चाहिए, धूल मिट्टी आँख में नहीं पड़नी चाहिए। बच्चे अगर खेल रहे हैं तो हमें विशेष ध्यान देना चाहिए कि उनको चोट ना लगे। दिवाली पे जैसे पटाखे चलाते हैं लोग या होली पे रंग खेलते हैं तो आँखों में अक्सर लोगों के चोट लग जाती है, तो उससे हमें बचाव रखना चाहिए। और अगर कोई भी तकलीफ़ आँख में हो रही है, कम दिखाई दे रहा है या आँख लाल हो रही है या गड़न चुभन हो रही है तो तुरंत नेत्र सर्जन को दिखाना चाहिए, उसका स्वयं उपचार नहीं करना चाहिए। कुछ लोग खुद ही जाके दुकान से दवा ले आते हैं और उसको डाल लेते हैं और बाद में उनको नुकसान हो जाता है। तो स्वयं अपने आप कोई दवा लेके उसका इलाज नहीं करना चाहिए।
जी, लोग घर में गुलाब जल का इस्तेमाल भी करते हैं, तो क्या वो सही है?
देखिए, गुलाब जल जो भी आजकल मिल रहा है वो ये कह पाना मुश्किल है कि वो असली है कि आर्टिफिशियल है। दूसरी चीज़, गुलाब जल जो ज़्यादातर बन रहा है वो इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए बन रहा है, या तो वो खुशबू के लिए बन रहा है या रूम फ्रेशनर के लिए बन रहा है।
कोई भी गुलाब जल मैंने तो ऐसा देखा नहीं आज तक जिस पे ये लिखा हो कि ये आँखों के इस्तेमाल करने के लिए बनाया गया है।
जी।
जो भी लोग गुलाब जल को डाल रहे हैं उस पर उस शीशी पे ये नहीं लिखा होता है कि ये आँखों को, आँखों में डालने के लिए बना है या आँखों में इस्तेमाल करने के लिए है।
जी।
इसलिए मेरी सलाह यही है कि इस तरह की उपचार से बचें और गुलाब जल को आँख में ऐसे न डालें।
जी, अगर पानी से इंसान अपनी आँख धोता है तो उस समय किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
पानी से बहुत ज़्यादा आँखों को नहीं धोना चाहिए। एक बार सुबह नहाते वक्त धो लिया और एक बार रात में सोने से पहले या कहीं आप बाहर से सफ़र करके आए या कहीं धूल मिट्टी में गए थे तो आँखों को धो लेना चाहिए, ताकि जो भी धूल मिट्टी या एलर्जेंस जो आँख में पड़े हैं, भूसे के कण हैं या पॉलेंस हैं, तो वो निकल जाएं।
जी। जी।
बहुत ज़्यादा आँख धोना जो है वो अच्छा नहीं रहता है, क्योंकि उससे जो आँख का नेचुरल लुब्रिकेशन है, जो कुदरती उसके अंदर चिकनापन है, वो धुल जाता है।
जी।
तो उसमें उस समय तो थोड़ा सा लगता है कि हाँ हमें आराम मिला है, लेकिन लंबे समय के लिए वो हानिकारक होता है और उससे आँखों में ड्राइनेस भी हो सकती है, क्योंकि जो नेचुरल लुब्रिकेशन है वो धुल गया बार बार।
जी।
तो कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो बार बार आँखों को छींटे मार के धोते रहते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए और उससे और तकलीफ बढ़ती ही है।
जी, जिन लोगों का आँखों का ऑपरेशन होता है तो डॉक्टर उनको कौन सी सलाह देता है, उनको कैसे टेम्परेचर में रहना चाहिए, कितनी तेज़ रोशनी में रहना चाहिए?
कोई भी ऑपरेशन हो तो उसके बाद जो भी दिनचर्या है वो वही रखनी चाहिए जैसा कि है।
जी। जी।
जैसे जिस समय आप सो के उठते हैं उसी समय उठिए और नाश्ता और खाना भी उसी प्रकार से खाइए जैसे पहले से खा रहे थे। विशेषकर जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं उनको अपने खान पान में कोई परिवर्तन नहीं करना चाहिए, ना दवाइयों में कोई परिवर्तन करना चाहिए, क्योंकि उससे फिर उनका ब्लड शुगर का लेवल घट बढ़ सकता है।
जी।
इसके अलावा जो भी दवाइयाँ डॉक्टर द्वारा बताई गई हैं उनका भी समय से इस्तेमाल करना चाहिए। दवा डालने में विशेष ध्यान ये रखना चाहिए कि जब भी दवा डालिए पहले साबुन से हाथ धो ले जो व्यक्ति दवा डाले, और जब भी आँख को पोंछना हो हमेशा साफ़ रुमाल से या साफ़ टिश्यू पेपर से ही आँख को पोंछना चाहिए।
जी।
एक ही रुमाल को या एक ही टिश्यू पेपर को बार बार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और जैसा भी आपको रहने की आदत है वैसे ही रहना चाहिए। कोई बहुत ज़्यादा परहेज़ भी आँखों के ऑपरेशन में नहीं होता है कि बहुत ज़्यादा खाने पीने का कोई परहेज़ हो, तो जो सामान्य खाना घर में रोज़ बनता है, जो भी माफिक आता हो आपको, जिस आपको लगता है कि हाँ ये हमें खाना सूट करता है, वही खाना चाहिए जैसा कि रोज़ घर में खाने की आदत हो।
जी। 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 तेज़ रोशनी में क्या इंसान जा सकता है जिसकी आंखों का ऑपरेशन हुआ है?
तेज़ रोशनी से तो हमें हमेशा ही बचना चाहिए।
जी।
तेज़ रोशनी चाहे वो सूर्य की रोशनी हो वो भी नुकसान करती है, हेलोजन लाइट है वो भी नुकसान करती है।
जी।
तेज़ लाइट से तो हमेशा बचना चाहिए और विशेषकर जिन लोगों का ऑपरेशन हुआ है उनको तो ख़ास तौर से तेज़ लाइट से बचना चाहिए।
जी, तो क्या कोई टेम्परेचर भी अहम रोल निभाता है कि हमें ज़्यादा या कम टेम्परेचर में नहीं रहना चाहिए बहुत ज़्यादा?
बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पे जाने की तो कोई आवश्यकता पड़ती नहीं है। जो लोग बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में काम करते हैं, जैसे जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, जो फर्नेस वगैरह पे काम करते हैं, उनकी बात अलग है। लेकिन जो घर में रह रहे हैं तो जैसे लेडीज़ हैं, अगर ऑपरेशन हुआ है तो उसके बाद जैसे उन्हें खाना बनाना है या चूल्हे पे काम करना है तो थोड़ा सा एहतियात बरत के, थोड़ा सावधानी बरत के वो काम कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा हीट से एक्सपोज़र आँखों का ठीक नहीं रहता है।
जी, ऐसे भी लोग होते हैं जो छोटे-छोटे बच्चों की आंखों में काजल लगाते हैं, तो वो क्या आंखों के लिए सही रहता है?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। काजल जो है वो कभी भी आँखों में नहीं लगाना चाहिए।
जी।
काजल कोई औषधि नहीं है और उसके अंदर कोई ऐसा गुण भी नहीं है कि जिससे लगाने से आँखों को कोई लाभ हो। और काजल लगाने से ये देखा गया है कि जो ट्रकोमा की बीमारी होती है, रोहे की बीमारी होती है, वो फैलती है।
जी।
क्योंकि ज़्यादातर जो लेडीज़ होती हैं वो एक ही उंगली से और सभी बच्चों के आँखों में काजल या सुरमा लगा देती हैं, तो उससे एक बच्चे की आँख में अगर रोहे की बीमारी है, कोई इन्फेक्शन है, कोई कीटाणु है, तो वो दूसरे की आँख में पहुँच जाता है।
जी।
वैसे भी काजल का कोई चिकित्सकीय गुण नहीं है उसके अंदर, वो कोई औषधि नहीं है, तो हमारी राय यही है कि काजल कभी भी आँखों में नहीं लगाना चाहिए।
जी, आपने मोतियाबिंद के बहुत सारे ऑपरेशन करे हैं, तो क्या कभी कोई ऐसा केस आया जिसमें किसी छोटे बच्चे की आंख में मोतियाबिंद हुआ हो? क्या कभी ऐसा संभव है?
जी हाँ, मोतियाबिंद जो है वो बच्चों में भी होता है और यहाँ तक कि जन्मजात भी होता है। जो बिल्कुल पैदा हुए बच्चे होते हैं अक्सर उनके भी मोतियाबिंद होता है, तो उनका भी इलाज ऑपरेशन द्वारा ही होता है।
जी। जी।
मोतियाबिंद का जैसे हमने बताया उसकी कोई दवा नहीं होती है, अगर बच्चों में है तो भी वो ऑपरेशन से ही ठीक होता है।
जी, जैसा कि आपने बताया ये बढ़ती उम्र की वजह से होता है, तो छोटे बच्चों में कैसे होता
मुख्यतः मुख्यतः मतलब जैसे निन्यानवे परसेंट जो है वो बढ़ती उम्र के कारण होगा और एक परसेंट जो है वो अन्य कारणों से होता है, जिनमें जन्मजात होना या चोट लगने के कारण होना, ये कारण होते हैं।
है? जी। जी। जी।
या जैसे कुछ रोग होते हैं, जैसे डायबिटीज़ के मरीज हैं, या कुछ लोग कॉर्टिसोन वाली जो दवाइयाँ होती हैं, आई ड्रॉप्स होते हैं, उनका बहुत लंबे समय तक बिना किसी नेत्र सर्जन के परामर्श के डालते रहते हैं आँख में, तो उनके भी कम उम्र में मोतियाबिंद बन जाता है।
जी। जी।
कई लोग ऐसा करते हैं कि बिना पूछे दुकान से दवा ले आते हैं और उसको बहुत लंबे समय तक डालते रहते हैं।
जी।
और ये स्टेरॉयड आई ड्रॉप्स जो होती हैं ये आँखों के लिए बहुत नुकसानदायक होती हैं। इनसे आँखों में बहुत कम उम्र में ही मोतियाबिंद बन जाता है या काला मोतियाबिंद या ग्लोकोमा भी हो सकता है।
जी, तो मोतियाबिंद का जब पता चलता है तो क्या डॉक्टर तुरंत ही उसका ऑपरेशन कराने की सलाह देते हैं?
मोतियाबिंद के ऑपरेशन की सलाह के बारे में सबसे ज़रूरी होता है ये देखना कि उस आदमी का पेशा क्या है, वो काम क्या करता है।
जी।
अगर उसको इतना कम दिख रहा है कि उसको अपना काम करने में दिक्कत आ रही है, जो भी उसका रोज़गार है, जो पेशा है, उसको करने में दिक्कत आ रही है, तो तुरंत उसका ऑपरेशन कर दिया जाता है।
जी।
आदमी का वर्क सफ़र नहीं करना चाहिए। अगर शुरुआती दौर में मोतियाबिंद है और चश्मे से पूरा अच्छा दिखाई दे रहा है तो फिर ऑपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है और चश्मे से ही शुरू में काम चल जाता है।
जी, तो आज की बिजी लाइफ में लोग ना अपनी डाइट का ख्याल रख पा रहे हैं और सबसे ज़्यादा मोबाइल का उपयोग कर रहे हैं, कोई एक्सरसाइज भी नहीं कर पा रहे, तो आप ऐसे लोगों को क्या मैसेज देंगे, किस तरह से अपनी आँख को सेफ और सुरक्षित रख सकते हैं?
हम यही कहना चाहेंगे कि वो अपना खान पान में सुधार रखें और मोबाइल का इस्तेमाल जब करें तो लगातार बहुत लंबे समय तक ना करें, अपना पोस्चर ठीक रखें, लेट के या करवट लेट के अंधेरे कमरे में मोबाइल ना चलाएं और कभी भी कोई दिक्कत हो तो ने, तुरंत नेत्र सर्जन की सलाह लें।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे दर्शकों को इतनी अहम जानकारी देने के लिए। तो आज हमारे साथ SK Bishnoi जी, जो कि एक नेत्र विशेषज्ञ हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने नेत्र से संबंधित बीमारियों के बारे में, साथ ही साथ उसका बचाव और इलाज कैसे किया जा सके इसके बारे में भी जानकारी दी है। फिलहाल आज के एपिसोड में इतना ही, अगले एपिसोड में मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ और विशेषज्ञ से जानेंगे उनकी राय। तब तक के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।